तो हेलो दोस्तों यार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल techno unity में। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले boat rockerz 205 vs boat rockerz 330 दोनों earphone के बारे में। तो दोस्तों अगर आप भी दोनों earphone के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी दोस्तों बाय करने के लिए दोनों neckband के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। तो दोस्तों देर न करते हुए चलिए वीडियो को अभी करते हैं शुरू। तो दोस्तों मेरे पास ये रहे दोनों नेक बैंड्स, पहला है boat rockerz 205 pro और दूसरा है boat rockerz 330। तो यार दोनों ही neckband के अंदर सबसे पहले हम लोग जल्दी से बैटरी बैकअप की बात कर लेते हैं। दोस्तों जो boat rockerz 330 है उसके अंदर आपको थर्टी ओवर का प्लेबैक मिल जाता है। वहीं यार 205 pro के अंदर भी आपको थर्टी ओवर का प्लेबैक देखने को मिल जाता है। यार अब बात करते हैं तो यार देखो जो चार्जिंग टाइम यहाँ पर बता रखा है वो 10 मिनट के अंदर आपको कम अप टू टेन ओवर का आपको बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है boat rockerz 330 के अंदर। वहीं यार boat rockerz 205 pro की बात करें तो वहां पर आपको 12 ओवर का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है 10 मिनट चार्ज करने के बाद। फुल चार्जिंग टाइम यहाँ पर बता रखा है फोर्टी हो सॉरी फोर्टी मिनट्स का। सो यार अब दोनों neckband के अंदर ड्राइवर्स की बात करें तो दोनों ही neckband के अंदर आपको टेन एम एम के ड्राइवर्स देखने को मिल जाते हैं। अब जो वाटर रेजिस्टेंस का सपोर्ट आपको दोनों ही neckband के अंदर I P x five का देखने को मिल जाता है। अब देखिए मेन डिफरेंस है, पहला है जो boat rockerz 205 pro है उसके अंदर आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.2 देखने को मिलता है और जो boat rockerz 330 है उसके अंदर आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.0 का देखने को मिल जाता है। दोनों ही neckband dual pairing system के साथ आते हैं, तो एक साथ आप दो, दो डिवाइस के अंदर कनेक्ट कर सकते हो। वहीं जो इनके ईयरबड्स है दोनों ही neckband के, उनके अंदर आपको मैग्नेट देखने को मिल जाती है। अब यार साउंड की बात करें तो यार जो आपको boat rockerz 205 है, सॉरी 205 pro है, उसके अंदर आपको जो साउंड है उसके अंदर आपको ट्राइब ट्राइबल की आवाज़ ज़्यादा देखने को मिलेगी, बेस थोड़ा आपको कम देखने को मिलेगा। वहीं boat rockerz 330 है उसके अंदर आपको बहुत ही अच्छा खासा बेस देखने को मिल जाता है एक। तो यार अगर आप बेस लवर हो तो आपके लिए boat rockerz 330 is the best. और boat rockerz 205 pro के अंदर आपको गेमिंग के लिए एक स्पेशल मोड दिया गया है जिसको बीस्ट मोड के नाम से जाना जा रहा है इसके अंदर, तो उसके लिए आपको एक अलग से बटन दे रखा है यहाँ पर। सो उससे आप बीस्ट मोड के अंदर जा सकते हो। बीस्ट मोड के अंदर आपको लो लेटेंसी देखने को मिल जाती है, 65 मिली सेकेंड तक की लो लेटेंसी आपको देखने को मिल जाती है। तो ये जो बीस्ट मोड को ऑन करने के लिए इस neckband के अंदर आपको यहाँ पर ऊपर ही ऊपर एक बटन दे, दे, देखने को मिल जाता है राइट साइड के अंदर। सो इस बटन को दबाते ही आप बीस्ट मोड के अंदर जा सकते हो। वहीं यार दोनों ही neckband के अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है।
बाकी यार जो boat rockerz 205 pro है, इसके अंदर आपको साउंड की क्वालिटी ई एन एक्स टेक्नोलॉजी का देखने को मिल जाता है। वहीं boat rockerz 330 का कहीं बता नहीं रखा था। तो यार सो एब्सोल्युटली यार साउंड की बात करें तो boat rockerz 330 के अंदर बेस्ट साउंड है। और जो साउंड की क्वालिटी बेस बहुत ज़्यादा हाई है, थोड़े ट्राइबल्स उसके अंदर आपको कम देखने को मिलते हैं, बट जो साउंड की ओवरऑल क्वालिटी है यार वो मुझे boat rockerz 330 के अंदर ज़्यादा बेस्ट लगी। Boat rockerz 205 pro के अंदर यार बेस मतलब बहुत ज़्यादा कम है, एक साउंड एकदम चीप साउंड सा लगता है, जितना हम boat से एक्सपेक्ट करते हैं उतना इस earphone के अंदर हमें साउंड देखने को नहीं मिलता है। तो यार दोनों ही neckband के अंदर सिंगल प्रेस वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो यार इतने ही फीचर्स इन दोनों नेकबैंड्स के अंदर है। तो यार अगर आप भी neckband लेने की सोच रहे हैं और आपके मन में कोई सवाल है तो यार नीचे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और बाय करने के लिए अमेजोन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और दोस्तों boat rockerz 205 pro की मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है, वो आपको ऊपर आई बटन पर शो कर रही होगी, सो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। बाकी यार boat rockerz 330 पर भी मैं एक कंप्लीट वीडियो बनाने वाला हूँ। सो यार आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई है। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो के अंदर।